बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का। आज की ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है class 12th के history यानी कि इतिहास सब्जेक्ट के लिए। तो बेसिकली बच्चों अभी रिसेंट में आपका history का जो pre board एग्जाम होने वाला है 19 दिसंबर 2022 को, ठीक है। इस दिन के पेपर के लिए इस वीडियो में हम एक और sample paper को बच्चों बहुत अच्छी तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक है। एक पेपर ऑलरेडी आपको सॉल्व करा दिया गया है, ये आपका पेपर नंबर 2 है, ठीक है। ये पेपर आपको आपके pre board का जो ऑफिशियल एग्जाम होगा उसमें बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, साथ ही जो आपका बोर्ड का एग्जाम होगा 2023 का उसके लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है बच्चों। तो ध्यान से समझिएगा, हर एक क्वेश्चन को मैं आपको बहुत अच्छी तरीके से बारीकी से समझाऊंगा, ठीक है। और ये पूरा का पूरा पेपर इसे मैं आपको कंप्लीटली हिंदी मीडियम में बहुत अच्छी तरीके से समझाऊंगा। इवन जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं उनके लिए भी यहाँ पे आंसर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो सभी बच्चे वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखिएगा, ठीक है। देखिए वैसे तो आप सभी को पेपर का पैटर्न पता ही होगा, लेकिन कुछ नए बच्चे होते हैं जिन्हें नहीं पता होता है, तो उनके लिए एक बार मैं पेपर का पैटर्न समझा देता हूँ। जिन्हें पता है तो आप 1 से 2 मिनट का स्किप कर सकते हैं, ठीक है। देखिए समय रहेगा 3 घंटे, अधिकतम अंक जो है वो आपके रहेंगे टोटल 80। अब आपका जो पेपर है वो टोटल 5 सेक्शन में डिवाइड रहेगा, ठीक है, ए बी सी डी ई, जिसमें से सेक्शन नंबर जो ए रहेगा इसमें टोटल आपके 21 जो क्वेश्चन है वो रहेंगे एमसीक्यू वाले, ठीक है। कैसे रहेंगे? एमसीक्यू। फिर खंड बी जो रहेगा इसमें 22 से 27 यानी कि टोटल जो है वो 6 मार्क्स के 3 क्वेश्चन होंगे। कई बच्चे कहेंगे सही चॉइस मिलेगा, बिल्कुल, इन 3 मार्क्स के 2 क्वेश्चन में आपको चॉइस मिलेगा, ठीक है। फिर आएगा खंड सी, इस खंड सी में आपके टोटल 8 मार्क्स के 3 क्वेश्चन होंगे और तीनों में ही आपको चॉइस मिलेगी, बहुत अच्छी बात। फिर आएगा हमारा खंड नंबर डी, जिसमें 31 से 33 ये स्रोत आधारित क्वेश्चन होंगे 4 मार्क्स के, ठीक है, 4-4 मार्क्स के 3 क्वेश्चन होंगे। उसके बाद यहाँ पे हमारा आ जाता है खंड नंबर ई। अब खंड ई में बेसिकली ये क्वेश्चन नंबर 34 रहेगा आपका, केवल एक क्वेश्चन 5 मार्क्स का मैप बेस्ड। और इसमें भी पता है कैसे होगा कि 3 का तो आपको अंकित करना होगा और 2 मार्क्स में अंकित किया हुआ रहेगा, लोकेट किया हुआ रहेगा, आपको पहचान के नाम लिखना होगा, ठीक है। तो ये है आपका कंप्लीट पेपर का पैटर्न। और बाकी ये जो, अ, कुछ पॉइंट है उसको आपको देखने की जरूरत है नहीं, ठीक है। तो ये चीजें हैं आपके question paper के पैटर्न के बारे में। I hope आप समझ गए होंगे। तो हम क्या करेंगे बच्चों कि इस पेपर को हम 2 पार्ट में समझेंगे, ठीक है। ये बेसिकली हमारा पार्ट नंबर 1 है, एक बार मैं इसे कंप्लीट कर देता हूं, ठीक है। हम क्या करेंगे कि इस पेपर को 2 पार्ट में समझेंगे अच्छी तरह से, ताकि, अ, जैसे होता है ना कि 1.5 से 2 घंटे का वीडियो बन जाता है तो आपको देखने में भी मजा नहीं आता है। तो हम क्या करेंगे, इसीलिए हम इसको 2 पार्ट में कवर अप करेंगे। तो आज की इस वीडियो में ये बेसिकली पार्ट 1 रहेगा, जिसमें हम 21 एमसीक्यू क्वेश्चन कर लेंगे और 3 मार्क्स के जो 6 क्वेश्चन है उसे कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 27, यानी कि सेक्शन ए प्लस में बी, ठीक है, जो कि टोटल कितने मार्क्स कैरी करते हैं, ट्वेंटी वन प्लस में एटीन, यानी कि थर्टी नाइन मार्क्स कैरी करते हैं, ठीक है। तो आप इस चीज को ध्यान से समझिएगा, हर एक क्वेश्चन को मैं आपको अपने एफर्ट लगा के बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे समझा रहा हूँ, ठीक है बच्चों। चलिए, जो बच्चे इंग्लिश मीडियम के हैं वो यहाँ से आप इजीली अपने question paper के पैटर्न को आप समझ सकते हैं, ठीक है। ओके वेल, शुरुआत करेंगे हम अपने सेक्शन नंबर ए से, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सेक्शन नंबर ए हमारा स्टार्ट हो गया है, ठीक है। अब सेक्शन ए में जैसा कि मैंने आपको बताया कि टोटल आपके जो क्वेश्चन है वो कितने होंगे, एमसीक्यू रहेंगे 21। तो आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि जो एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे आप उन सभी क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में या फिर लाइव सेशन में जरूर करें, इससे आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी और मुझे भी अच्छा लगेगा कि हाँ बच्चे आंसर करें, ठीक है। चलिए देखिए, खंड ए है जिसमें आपके टोटल क्वेश्चन कैसे होंगे, multiple based, multiple choice based question होने वाले। पहला क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पे देखेंगे तो पहले क्वेश्चन में बेसिकली क्या रहेगा कि आपको कुछ लाइंस दी जाएंगी, उसके माध्यम से आपको उस व्यक्ति की पहचान करनी होगी। जैसे पहला क्वेश्चन दिया हुआ है कि निम्नलिखित जानकारी की सहायता से भक्ति संत की पहचान करें। तो हमें ये जो जानकारी दी गई है इसमें ये जानकारी किस भक्ति संत की है ये बताना है। तो देखेंगे उन्होंने इस रब की उपासना के लिए एक सरल उपाय बताया और वह था उनका निरंतर स्मरण व जाप करना। तो ये तो भाई कबीर जी ने भी और बाबा गुरु नानक दोनों जी ने बताया है। उन्होंने अपने विचार पंजाबी भाषा में शब्द के माध्यम, शब्द के माध्यम से रखे। हाँ, ये अब यहाँ पे आप डिफरेंस कर पाओगे कि पंजाबी भाषा में जो शब्द के माध्यम से अपने विचार रखे थे वो किसने रखे थे, वो रखे थे बच्चों बाबा गुरु नानक ने। तो यहाँ पे हमारा कौन सा राइट ऑप्शन हो जाएगा बच्चों, ऑप्शन नंबर ए। जिन बच्चों ने ए आंसर दिया है वेरी गुड, आप सभी का सही है। तो आंसर करेंगे सभी बच्चे एक साथ, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं आंसर कर रहा हूं और आप नहीं करें, करेंगे तो आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी बेसिकली, ठीक है। तो भक्ति संत को यहाँ पे पहचानेंगे तो ये जो पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट आपको दिख रहा है ये बाबा गुरु नानक के संबंध, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है बच्चों। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, आप सभी को पता भी होगा। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तात्कालिक कारण क्या? देखो इतना तो हमें पता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ये जो आटे में हड्डियों का चूरा मिलाना, गाय और सुअर की चर्बी वाले कारतूसों की अफवाह वगैरह, ठीक है, फिरंगी सैनिकों को मारना, भारतीय सैनिकों को कम वेतन मिलना, ये सभी जो है इसके कारण रहे थे। लेकिन तात्कालिक कारण क्या था जिसकी वजह से ये और ज्यादा उग्र हो गया, ठीक है। तो वो कारण कौन सा था बच्चों, वो कारण था हमारा ऑप्शन नंबर बी, गाय और सुअर की चर्बी वाले जो कारतूस थे इसकी अफवाह, या फिर कह सकते हो कि ये एक सटीक इस टाइप है, ठीक है। तो the immediate case of the revolt of 1857 was ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर थर्ड का आंसर करेंगे सभी बच्चे। ये आपके चैप्टर 15 से है, जो आपका संविधान वाला है। लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य को कांग्रेस का लक्ष्य घोषित किया, यह कब हुआ? ये शायद 13 या 15 से ठीक है, तो लाहौर का वह अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज्य को कांग्रेस का लक्ष्य घोषित किया गया था, ये कब हुआ था बेसिकली? ठीक है, 1920, 26, 1929 या फिर 21। तो ये हुआ था बच्चों 1929 में। ठीक है, कब हुआ था? 1929 में। ठीक है बच्चों, इस तरीके से इंग्लिश में देखेंगे, Complete Swaraj is declared the goal of the Congress in the Lahore session. When did this happen? That is 1921. Okay, now question number है हमारा फोर। फोर में पूछा गया है कि निम्नलिखित हड़प्पा सभ्यता के स्थल तथा वर्तमान क्षेत्र के बारे में असत्य का चुनाव कीजिए। बिल्कुल ठीक है, तो पहला देखते हैं हड़प्पा। तो हम सभी को पता है हड़प्पा कहाँ है? हड़प्पा है मोंटगोमरी जिले पाकिस्तान में। तो याद रखिए यहाँ पे आपको जिला भी पता चल जा रहा है और उसका कंट्री भी पता चल जाता है। ठीक है, तो हड़प्पा कहाँ पे है? मोंटगोमरी जिला पाकिस्तान में है। मोहनजोदड़ो कहाँ है? तो मोहनजोदड़ो जो है ये बेसिकली लरकाना जिला में है, कहाँ पे? सिंध यानी कि पाकिस्तान में है। धौलावीरा कहाँ पे? कच्छ यानी कि गुजरात में है। राखीगढ़ी कहाँ पे? गुजरात नहीं, गलत, राखीगढ़ी बेसिकली कहाँ है बच्चों? राखीगढ़ी है हरियाणा में। ठीक है, राखीगढ़ी हरियाणा में है। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे, कौन सा गलत हो जाएगा हमारा? ऑप्शन नंबर डी वाला। ठीक है, ये वाला गलत हो जाएगा जो कि असत्य है वर्तमान क्षेत्र के संबंध। राखीगढ़ी कहाँ पे है? हरियाणा में। इसी तरीके से आप इंग्लिश में देख पाएंगे तो प्रेजेंट एरिया के बारे में यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी है राखीगढ़ी गुजरात में, ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये कहाँ पे है? ये है बच्चों हरियाणा में। ठीक है, इस तरह से। अब जो आपका क्वेश्चन नंबर फाइव रहेगा उसमें आपको एक इमेज दी दी जाएगी और उस इमेज से ये पूछा जाएगा कि निम्नलिखित विकल्पों में से दी गई छवि को पहचानें। तो ये जो हमें चित्र दिया गया है, ठीक है, जो कि आपकी एनसीईआरटी किताब से लिया गया है, तो ये चित्र बेसिकली क्या दर्शाता है, क्या, क्या है ये चित्र बेसिकली? क्या ये सांची का तोरण द्वार है, विरूपाक्ष मंदिर का गोपुरम है, अमरावती का तोरण द्वार है, या फिर इनमें से कुछ भी नहीं? तो आपने चैप्टर नंबर फोर यानी कि महात्मा बुद्ध वाले चैप्टर में पढ़ा होगा, विचार विश्वास में आते हैं, उसमें ये जो चित्र है वो बेसिकली सांची के तोरण द्वार के रूप में यहाँ पे दिखाया गया है। किस रूप में? सांची के तोरण द्वार के रूप में। ठीक है, अब वे बच्चे जो दृष्टिबाधित है उनके लिए क्वेश्चन है कि भाई श्रमण का क्या अर्थ है? ये आपके लिए भी है कि श्रमण, बौद्ध धर्म में श्रमण का क्या अर्थ होता है? बेसिकली श्रमण का अर्थ होता है सांसारिक जीवन को त्यागने वाले। क्या होता है श्रमण का अर्थ बच्चों? सांसारिक जीवन को त्यागने वाले। ठीक है, इसी तरीके से आप क्वेश्चन को इंग्लिश में देखेंगे तो इस पिक्चर के अकॉर्डिंग आपको समझाना है ये क्या आइडेंटिफाई करता है, तो ये आइडेंटिफाई करता है आर्कवे ऑफ सांची। ठीक, एंड इसी में जो आपका है what is the meaning of Shraman, that is option number A. ठीक है, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। हाँ, निम्नलिखित का सही मिलान कीजिए। तो एक क्वेश्चन आएगा आपका मिलान वाला। तो सबसे पहले देखेंगे भाई अल-बिरूनी एक तरफ है क्या, विद्वान है यानी कि यात्री, और एक तरफ है शासक। तो अल-बिरूनी किस शासक के समय पे आया था बच्चों? ये आया था महमूद गजनवी के टाइम पे, ठीक है। उसके बाद इब्न बतूता कब आया था बच्चों? तो इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के समय पे आया था। ये दास दासियां वगैरह और घोड़े वगैरह लेके आता है उपहार के स्वरूप में, ठीक है। बर्नियर कब आया था बच्चों? तो ये शाहजहां के पुत्र दारा शिकोह के चिकित्सक के रूप में आया था, ठीक है। तो यहाँ पे ए राइट हो जाएगा। तो अब हम देखते हैं जिसमें पहले का बी दिया हो, ये रहा और ये है। और उसके बाद जिसमें दूसरे का सी हो तो ये मिल गया, बी मिल गया हमको, बी राइट हो जाएगा हमारा यहाँ पे, ठीक है। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको पूछा जा सकता है इस तरीके से। ये ऑप्शन आपके चार भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, ठीक है। अब इसी तरीके से जब ये इंग्लिश में देखा जाएगा तो Al Biruni, Mohammad Ghaznavi, Ibn Battuta, Mohammad bin Tughlaq, Bernier, Shahjahan, that means option number B right हो जाएगा। ओके बच्चों, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन है। यहाँ पे देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि अशोक के धम्म के बारे में कौन सा कथन गलत है। यानी कि यहाँ पे कुछ कथन दिए गए हैं जो कि अशोक के धम्म के बारे में, तो इनमें से ऐसा कौन सा है जो कि उसके बारे में गलत है? बड़ों का आदर करना, बिल्कुल भाई ये तो शामिल है। सन्यासियों और ब्राह्मणों के प्रति उदारता यानी कि अच्छा व्यवहार रखना बिल्कुल सही है। सेवकों और दासों के साथ में उदार व्यवहार रखना ये भी सही है। जो गलत है वो ये है भाई कि हम हम अपने धर्म के अलावा दूसरे धर्म और परंपराओं का अनादर करें, ऐसा अशोक धर्म में नहीं कहा गया है, तो ये गलत है, ठीक है। तो कौन सा गलत हो गया बच्चों? ऑप्शन नंबर सी वाला गलत हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से आपसे इंग्लिश में देखेंगे तो which statement about Ashok Dhamma is wrong, that is disagreed for others religious and the tradition, it is wrong. Okay, now question number eight, इसमें आपको पहचान करनी है। क्या पहचान करनी है? इस कथन की। अब इस कथन में क्या पूछा गया है? बौद्ध ग्रंथ के अनुसार यह क्षत्रिय थे, परंतु ब्राह्मण ग्रंथों के अनुसार वह निम्न कुल के माने जाते थे। यानी कि ये क्षत्रियो जो शासक हैं उनके बारे में, जैसे कि बौद्ध ग्रंथ जो थे, बौद्ध ग्रंथ इन्हें क्षत्रिय मानते थे, लेकिन ब्राह्मण इन्हें निम्न कुल का मानते थे। तो ये किस शासक के संबंध में? शुंग व कवड़ के बारे में, शक शासक, मलेच्छ या फिर मौर्य वंश के बारे में। तो ये बेसिकली किसके बारे में है? मौर्य वंश शासक के बारे में, ठीक है। इसके बारे में बच्चों मौर्य वंश के शासक के बारे में यहाँ पे बात की जाती है, क्योंकि बौद्ध धर्म के अनुसार ये कहते हैं कि मौर्य जो थे वो क्षत्रिय थे, लेकिन ब्राह्मण कहते हैं भाई ये निम्न कुल के थे, ठीक है ना। तो ऐसे याद रखेंगे। अब इसी को आप इंग्लिश में देखेंगे तो इंग्लिश में आइडेंटिफाई आपको करना है, तो यहाँ पे हमारा डी राइट हो जाएगा, मौर्य डायनेस्टी।
अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आएगा आपका अभिकथन और कारण। तो देखेंगे भाई अभिकथन कारण का, नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को अभिकथन ए और दूसरे को कारण आर के रूप में लेबल किया गया, ठीक है। तो अभिकथन देखिए क्या कहता है, अभिकथन कहता है हमारा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर सबसे पहले मोहम्मद बिन तुगलक आया था और पहली इमारत सुल्तान गियासुद्दीन खिलजी ने बनवाई। बिल्कुल ठीक है, हम सभी को पता है भाई कि जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है यहाँ पे सबसे पहले मोहम्मद बिन तुगलक आया था, लेकिन यहाँ पे इमारत जो थी वो सुल्तान गियासुद्दीन खिलजी ने बनवाई। कारण भाई, यह दरगाह दिल्ली और गुजरात को जोड़ने वाले व्यापारिक मार्ग पर थी, अतः यहाँ अनेक यात्री आते थे। देखो एक तरफ तो क्या है कि यहाँ पे बताया गया है कि भाई ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जो थी इस पे कौन आया, ठीक है, और किसने क्या बनवाया, और दूसरी तरफ यहाँ पे ये बात की गई कि ये इसकी स्थिति क्या थी, तो स्थिति इसकी ये थी कि ये दिल्ली और गुजरात को जोड़ने वाले व्यापारिक मार्ग पर स्थित थी, इसीलिए यहाँ पे ये लोग अनेक यात्री आते थे। तो इसका मतलब क्या है भाई, यहाँ पे दोनों ही कथन हमारे सही भी हैं और यहाँ पे हमें अच्छा सा एक वर्णन भी मिल जाता है, व्याख्या भी मिल जाती है। तो हम कहेंगे ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। ठीक है बच्चों, बिल्कुल आपको समझ में आ गया, कोई डाउट नहीं। अच्छा, अब इसी को इंग्लिश में इस तरीके से पूछा जाएगा, आपको असर्शन और रीजन दे दिया जाएगा। असर्शन हमारा राइट है, रीजन भी हमारा राइट है, एंड ये इसकी अच्छे से एक्सप्लेनेशन भी करता है, तो ए हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा। ठीक है, कंप्लीट हो गया। चलिए अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर टेन। टेन ये है भाई कि जब बंगाल में इस्तिमरारी बंदोबस्त थी, वो जो कर की व्यवस्था थी, ये जब लागू की गई तो उस समय बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों कि जब बंगाल में इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू किया जाता है तो उस समय कौन थे भाई बंगाल के गवर्नर जनरल? ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन, कॉर्नवालिस, लॉर्ड कर्जन या फिर लॉर्ड हियरसे। तो वो थे बच्चों लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, कॉर्नवालिस वैसे। अब इसी को इंग्लिश में देखेंगे तो इंग्लिश में आ जाएगा who was the governor general of Bengal when the permanent settlement was implemented in Bengal, that is option number B Cornwallis. Okay, question number 11 बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों, और संविधान के बारे में है। यह प्रस्ताव किसने पेश किया? कैसा प्रस्ताव भाई? भारत का राष्ट्रीय ध्वज केसरिया, सफेद और गहरे रंग का होगा, इसमें तीन बराबर चौड़ाई वाली पट्टियां रहेंगी, साथ ही ये तिरंगा झंडा होगा, और इस इन तीनों पट्टियों के बीच में एक गहरे नीले रंग का एक चक्र भी होगा जिसे अशोक चक्र टाइप में कहा गया। तो ये प्रस्ताव बेसिकली किसने पेश किया था? मैं आपको थोड़ा सा हिंट देता हूं, ये बेसिकली उद्देश्य प्रस्ताव के अंतर्गत ये बात कही गई थी, ठीक है। तो अब उद्देश्य प्रस्ताव किसने पेश किया था बच्चों? तो ये किया था जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है। मैंने आपको हिंट भी दे दिया था कि उद्देश्य प्रस्ताव जिसने प्रस्तुत किया था उसी में था ये भी, ठीक है।
आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा अच्छे से कि हमने यहाँ पे क्या किया है। ओके, नाउ इसी को इंग्लिश में देखेंगे तो इंग्लिश में यहाँ पे आपको यहाँ पे ये जो प्रपोजल है ये पहचानना है, ये हमारा जो है वो सी से कनेक्ट हो जाएगा, जवाहरलाल नेहरू। ठीक है बच्चों, आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आ जाता है ट्वेल्व। दो क्वेश्चन आपके ऐसे रहेंगे जिसमें आपको तीन से चार विकल्प दिए जाएंगे, फिर आपको कोड्स दे दिए जाएंगे, उसके आधार पे आपको पहचानना होगा, ठीक है ना। तो ऐसे भी क्वेश्चन आपके आएंगे। देखिए यहाँ पे हमें दिया गया है पैदल डाक व्यवस्था के बारे में कथन पर विचार करें। देखो ये जो चार कथन हैं ये आपके, जब आपका तीन मार्क्स का यदि क्वेश्चन बन जाए कि इब्न बतूता ने वो जो संचार प्रणाली बताई थी उससे समझाइए, तो आप ये पूरा लिख दीजिए, ठीक है ना, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो एक तो हम यहाँ पे एमसीक्यू भी कर रहे हैं और साथ ही हम तीन मार्क्स का क्वेश्चन भी कंप्लीट कर रहे हैं, तो है ना अच्छी बात, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़िए, मतलब पॉइंट पढ़ेंगे। तो पैदल डाक व्यवस्था में प्रत्येक मील पर तीन अवस्थान होते थे जिन्हें दावा कहा जाता था, बिल्कुल ठीक। संदेशवाहक अपने एक हाथ में पत्र और दूसरे हाथ में छड़ जिसमें घंटियां बंधी होती थी, छड़ यानी कि जिसमें घंटी बंधी होती थी, उसको लेकर दौड़ लगाता। हर मील पर एक दावा यानी कि दावे में एक संदेशवाहक बैठा होता था, वो जैसे घंटे की आवाज सुनता तो वो छड़ लेने के लिए और संदेश संदेश लेने के लिए तैयार रहता था। यह प्रक्रिया तब तक चलती रहती जब तक कि संदेश उसके अंतिम स्थान तक नहीं पहुंचे। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे भाई, हाँ बिल्कुल ठीक है, ये चारों के चारों हमारे जो कथन है पैदल डाक व्यवस्था के बारे में, ये कैसे हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, सभी के सभी सही है। तो अब आपको समझ में आ ही गया होगा हम कौन सा ऑप्शन चुनेंगे बच्चों, वेरी गुड, हम चुनेंगे ऑप्शन नंबर डी, एक दो तीन चार सभी राइट। ठीक है बच्चों, कंप्लीट समझ में आ गया। अब इसी क्वेश्चन को आप इंग्लिश में देखेंगे तो consider the statement regarding foot postal system, A B C D सभी ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे, ऑप्शन नंबर डी वाला ही हमारा राइट है। ओके बच्चों, सिंपल सा क्वेश्चन ये, इसमें जब आपका तीन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा तो आपको ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं ये पूरे लिख देना, तीन मार्क्स मिल जाएंगे जब केवल पैदल डाक व्यवस्था की बात। ठीक है, अब आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। थर्टीन में हमसे पूछा गया बच्चों, कहता है, क्या कहता है भाई, बेसिकली ये कथन है, ठीक है। कथन ये कहता है कि जंगल एक ऐसा रक्षा कवच था जिसके पीछे परगना के लोग कड़े विद्रोही हो जाते थे और कर अदा करने से मुकर जाते थे। यानी कि ये यहाँ पे चाहे बाबर हो, अकबर, शाहजहां, अबुल फजल, इनमें से किसी एक का ये कहना था भाई कि जंगल जो है वो उन लोगों के लिए एक रक्षा कवच है जो कि परगना के लिए, परगना के लोग जो कड़े विद्रोही हो जाते हैं या फिर जो कर अदा करने से मुकर जाते थे, उनके लिए जंगल एक रक्षा कवच के रूप में कार्य करता है। ठीक है, तो ये बेसिकली जो वक्तव्य है, ये जो कथन है, ये जो कहानी है, ये जो विशेषता है, ये किस व्यक्ति ने कही है, किस शासक ने कही है, तो ये कही है बच्चों बाबर ने। किसने कही है? बाबर ने कही है। ठीक है, आपके चैप्टर 8 में मिल जाएगा। अब इसी क्वेश्चन को आप इंग्लिश में देख सकते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन ए हमारा राइट हो जाएगा, ठीक है। सीधा सीधा मैंने आपको आंसर बता दिया है। ओके, क्वेश्चन नंबर है हमारा 14। ये क्वेश्चन बहुत बच्चों को नहीं पता होगा। देखिए वैसे मैंने आपके लिए जो आपकी फर्स्ट बुक है, ठीक है, और जो सेकंड बुक है, इसके हर एक चैप्टर की 100 प्लस एमसीक्यू की एक सीरीज बनाई हुई है, ठीक है। अगर आपने वो सीरीज नहीं देखी एमसीक्यू वाली, तो यहाँ पे आई बटन में आपको लिंक दे दूंगा, यहाँ से देख लीजिएगा। मैंने लाइव कराया था आपको बहुत अच्छी तरीके से और बहुत से बच्चे ज्वाइन भी होते थे, आप भी जाके ज्वाइन कीजिए, किया कीजिए ऐसी लाइव को, ठीक है। मैं आपको लिंक दे दूंगा जिससे आप एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस कर पाओगे, ठीक है। देखिए हम्पी को कब राष्ट्रीय महत्व के स्थल के रूप में मान्यता मिली, यानी कि हम्पी देखो खोज तो बहुत पहले हो गई थी, ठीक है, लेकिन राष्ट्रीय महत्व का स्थल उसे कब माना गया, कब उसे मान्यता मिली इस रूप में, ठीक है, 1976, 80, 86। तो ये बेसिकली हुआ था 1990, सॉरी 1976 में हुआ था, ठीक है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट। इसी को आप इंग्लिश में देखेंगे तो when was the Hampi recognized as the site of national importance, that is option number D, sorry D नहीं, ऑप्शन नंबर बी है यहाँ। एक सेकेंड, बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, कुछ ज्यादा ही पेन चला दिया मैंने, ठीक है, बी राइट है 1976। ओके बच्चों, नाउ अब आता है क्वेश्चन नंबर 15। 15 में पूछा गया है बच्चों हमसे, पुरुषों की दुर्लभ, ठीक है ना, पुरुषों की दुर्लभ पत्थर से बनी मूर्तियां पाई गई हैं, यह कथन किसके संदर्भ में है और ये किस, मतलब किसके संदर्भ में उपयोग किया गया है पुरुषों की दुर्लभ पत्थर की मूर्ति। बेसिकली ये किसके संबंध में, आप सभी को पता है इसका आंसर पुरोहित राजा के संबंध में है, या फिर इनको संज्ञा दी गई इस तरीके, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे आपका जो है वो सी हो जाएगा, क्राइस्ट किंग के बारे में। ओके, अब आता है क्वेश्चन नंबर 16, चैप्टर सेकंड, मौर्य साम्राज्य। कौन से दो क्षेत्र लंबी दूरी वाले महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्ग पर स्थित, यानी कि हम सभी को पता है कि बहुत सारे बेसिकली महाजनपद वगैरह हुआ करते थे, तो ऐसे टाइम पे इनमें से ऐसे कौन से दो क्षेत्र थे जो लंबी दूरी के महत्वपूर्ण व्यापारिक मार्ग पर स्थित थे, ठीक है। मगध तक्षशिला, स्वर्णगिरी उज्जैनी, स्वर्णगिरी तक्षशिला, तक्षशिला उज्जैनी। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, ऑप्शन डी सही है आप सभी का, जिन्होंने ऑप्शन सी दिया है आप सभी का सही है, तक्षशिला और उज्जैनी हो जाएगा बच्चों, ठीक। इसी तरीके से इंग्लिश में देखेंगे, which two regions were located on the important long distance trade route, that is option number D, ठीक है बच्चों। नाउ फिर आता है क्वेश्चन नंबर 17। बहुत बच्चों को इसका आंसर नहीं पता होगा कि कृष्णदेव राय का शासन काल कब से कब तक है। बच्चों को इतना तो पता होगा कि ये किस वंश से संबंधित है। अच्छा एक चीज मुझे सभी बच्चे क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर करके बताएंगे, कमेंट में कि जो कृष्णदेव राय थे, ठीक है, इनका संबंध बेसिकली किस वंश से था, ठीक है ना, किस वंश से था इनका संबंध, कमेंट बॉक्स में बताएंगे सभी बच्चे, ठीक है। जिनका सही होगा उनको मैं हार्ट दे दूंगा और जिनका गलत होगा उनको मैं बता दूंगा, ठीक है। अब आंसर कीजिए और राइट आंसर का भी मैं आपको पिन कर दूंगा, ठीक है। आप भी तो आंसर करें, देखता हूं मैं, ठीक है। कृष्णदेव राय का शासनकाल कब से कब तक का है, ठीक है। बेसिकली इनका जो शासनकाल है वो रहा था टोटल ट्वेंटी ईयर्स तक का। अब ट्वेंटी ईयर्स तक का है तो आप समझ ही गए होंगे इसमें से कौन सा ऑप्शन होगा, बिल्कुल ठीक, पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ उनतीस वाला राइट हो जाएगा, ठीक है, बीस साल का था। उसके बाद इंग्लिश में आएगा how long the reign of Krishnadev Raya, that is option number B from fifteen मतलब पंद्रह सौ नौ से उनतीस। अब आता है क्वेश्चन नंबर एटीन। एटीन काफी ट्रिकी क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। अबुल फजल की आईने अकबरी, तो याद रखें आईने अकबरी किसके द्वारा लिखी गई, मतलब कि संकलन वगैरह किया गया अबुल फजल के द्वारा। अबुल फजल की आईने अकबरी आंकड़ों के वर्गीकरण के तथा ऐतिहासिक और प्रशासनिक परियोजना का नतीजा थी, बिल्कुल ठीक है। अबुल फजल ने ये जो आईने अकबरी लिखी थी, ये बेसिकली इसमें आंकड़ों का वर्गीकरण था, ऐतिहासिक और प्रशासनिक परियोजनाएं इसमें लिखी हुई थी, ठीक है, ये उसका नतीजा था। तो जिसे डैश में पांच संशोधन के बाद पूरा किया गया। तो आपको ये भी पता चल गया कि आईने अकबरी को कितनी बार संशोधन किया गया था, कम से कम पांच बार किया गया। अब ये हुआ कब है ये हमें यहाँ पे बताना जरूरी है, ठीक है। ये बेसिकली कब हुआ था बच्चों, ये हुआ है पंद्रह सौ अंठानवे में, ठीक है, फिफ्टीन नाइनटी एट, ओके। अब इसी क्वेश्चन को इंग्लिश में देखेंगे, यहाँ पे आपका ये कथन हो जाएगा, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बच्चों, ओके। ना क्वेश्चन नंबर नाइनटीन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी को पता होगा कि भाई जब संविधान सभा में संविधान निर्माण हो रहा था तो संविधान निर्माण के समय पर्दे के पीछे मुख्य भूमिका निभाने वाला कौन था, ठीक है। जब संविधान बन रहा था तो उस समय पर्दे के पीछे से मुख्य भूमिका निभाने वाले कौन थे? नेहरू जी, राजेंद्र प्रसाद जी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी। देखो नेहरू जी और राजेंद्र प्रसाद जी ये तो संविधान सभा में शामिल ही थे, तो ये तो नहीं हो सकते हैं, ठीक है। पर्दे के पीछे से बात की गई, यानी कि मुख्य रूप से उसमें शामिल भी ना होना संविधान सभा में और बेसिकली फिर बाकी की और भी कार्य करना। तो ये बेसिकली जो कार्य था वो किया था उन्होंने, जिन्हें लौह पुरुष की संज्ञा दी गई। तो किसे दी गई लौह पुरुष की संज्ञा? सरदार वल्लभ भाई पटेल को, ठीक है बच्चों। आगे, who played the main role behind the uh, scenes at the time of constitution making, that is Sardar Vallabhbhai Patel. Question number twenty, twenty में पूछा गया भाई कि जब भारत आजाद हुआ, ठीक है, तो ब्रिटिश भारत यानी कि जब अंग्रेज शासन कर रहे थे तो उस समय अंग्रेजों ने भारत को स्वतंत्र करने के संबंध में और भारत को विभाजन करने का जो ऐलान किया था ये किस वायसराय ने किया था, ठीक है। Lord Wavell, C Rajagopalachari, Lord Cornwallis, Lord Mountbatten. तो आप सभी को पता है भारत के विभाजन का, भारत की स्वतंत्रता का श्रेय किसे जाता है? लॉर्ड माउंटबेटन को, ठीक है, ये चीज।
उसके बाद इंग्लिश में देखेंगे, by which period did the declaration of independence and partition of the British India be made? Lord Mountbatten. MCQ का सबसे आखिरी क्वेश्चन हमारा बचा है बच्चों, एक मुश्त बंदोबस्त व्यवस्था कब लागू की गई? ठीक है, एक मुश्त बंदोबस्त यानी कि when was the system one time settlement implemented, ये कब हुआ था? ये हुआ था भैया 1856 में, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे राइट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो 25 मिनट, ठीक है ना, टोटल 25 मिनट में हमने अपने 25 एमसीक्यू अच्छे से कवर अप कर लिए हैं। ठीक है, और मैं आशा करता हूं कि जितने भी मैंने आपको अभी तक क्वेश्चन बताए हैं 25 के 25, आप सभी को अच्छे से समझ में भी आए होंगे। ठीक है, आई होप ये जो जितने भी क्वेश्चन थे आपको समझ में आए होंगे। एक बार सभी बच्चे मुझे लाइव सेशन में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि यस सर आपने जो भी हमको अभी तक समझाया है, एमसीक्यू वाले क्वेश्चन हो गए जितने भी, वो हमको समझ में आ गए हैं। ठीक है, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा बच्चों, बहुत से ऐसे क्वेश्चन इसमें ऐसे हैं जिसके आपके एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है, याद रखें इस चीज को। ठीक है बच्चों, ओके, तो हम चलते हैं अपने अगले सेक्शन की तरफ। बाकी आप जब तक लाइक कर दीजिए, जितना ज्यादा लाइक करेंगे उतना ज्यादा हमारा और मोटिवेशन बढ़ेगा ऐसी और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस बनाने। चलिए ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन, सेक्शन नंबर बी आ गया है बच्चों हमारा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस के बारे में। ठीक है, जिसमें आपके 3 मार्क्स के 6 क्वेश्चन होंगे, इसमें से आपको 2 क्वेश्चन में भी चॉइस मिलेगी, यानी कि टोटल 3 मार्क्स के 8 हो गए, 6 का आपको आंसर। ठीक है, क्वेश्चन के अंदर जो अथवा होता है ना, जैसे देखिए पहले में ही आपको अथवा मिल गया, ऐसे चॉइस मिलेगी। तो पहला क्वेश्चन बेसिकली, अ, यहाँ पे लिया गया है, क्वेश्चन है आपका कि सिंधु सभ्यता की विशेषताएं लिखिए। देखिए आपको पूरे के पूरे चैप्टर का एक सार पूछ लिया गया है, ठीक है ना, कि सिंधु सभ्यता की क्या विशेषताएं हो सकती हैं आपके अकॉर्डिंग। आइए भाई देखते हैं, बहुत सी विशेषताएं भाई सिंधु सभ्यता की, बहुत सारी। जैसे सबसे पहली विशेषता तो ये है कि सिंधु सभ्यता की विशेषताओं में सबसे बड़ी विशेषता ये है कि सिंधु सभ्यता की जो लिपि है ये एक रहस्यमय लिपि है जिसे आज तक हमने नहीं पढ़ पाए हैं। इसीलिए जब भी हम हड़प्पा सभ्यता के बारे में, सिंधु सभ्यता के बारे में ज्ञान की बात करते हैं तो ये हमेशा हमारा अधूरा रहता है। और जो भी हम जान पाए हैं उसके लिए हमारे पास जानकारी के स्रोत क्या है, हड़प्पा स्थल से यानी कि, अ, सिंधु सभ्यता के स्थल से खुदाई के दौरान मिली हुई पुरावस्तुएं जैसे कि आवास, मृदभांड, आभूषण, औजार, मोहरें, अन्य जो पुरातात्विक साक्ष्य है उन्हीं के आधार पे हम सिंधु सभ्यता की, अ, घटनाओं के बारे में जानते हैं। ठीक है, सिंधु सभ्यता के लोग भी मापतौल के लिए बाट का उपयोग, यानी कि जैसे आज हम किलो का उपयोग करते हैं वैसे ये उस समय अन्य तरीके के बाटों का उपयोग करते थे, ठीक है, मापने के लिए। सिंधु सभ्यता के लोग युद्ध व तलवार से परिचित नहीं थे, अर्थात ये लोग लोहे के औजार यानी कि लोहे जो धातु होती है इससे परिचित नहीं, ठीक है।
सिंधु सभ्यता में मोहरों पर हमें एक सिंग वाले जानवर का चित्र ज्यादातर देखने को मिला है, यानी कि ये बेसिकली जिसे हम एक श्रृंगी कह सकते हैं, यहाँ पे ये लोग संभवतः एक श्रृंगी जानवर को पूछते भी होंगे, लेकिन हमें कहीं पर भी गाय का चित्र नहीं मिला जिससे ये पता चले कि ये लोग गाय को महत्व देते हैं। ठीक है, यहाँ पे एक नियोजित शहरी केंद्र था जिसे मोहनजोदड़ो कहते थे। साथ ही आप इसमें बता सकते हो कि हड़प्पा सभ्यता का पतन के तो वैसे बहुत से कारण हैं, लेकिन सबसे बड़ा जो कारण है वो बाढ़ माना जाता है। ठीक है, तो मतलब इसमें आपको टोटल छह पॉइंट लिखने हैं तीन मार्क्स में इसकी विशेषताओं के बारे में। ठीक है बच्चों, तो सारे पॉइंट मैंने आपको समझा दिए अच्छे तरीके से। आई होप आपको हड़प्पा सभ्यता या सिंधु सभ्यता की जो विशेषताओं वाला क्वेश्चन है कंप्लीट हो गया। ओके, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड जो है वो इससे स्टार्ट होता है कि जब हड़प्पा सभ्यता का पतन हो गया, ठीक है, ये खत्म हो गई, उसके बाद हड़प्पा सभ्यता के पतन के लगभग डेढ़ हजार वर्षों में किस प्रकार के बदलाव, यानी कि लगभग पंद्रह सौ वर्षों के दौरान किस प्रकार के बदलाव आए थे। बहुत से बदलाव आए थे सर जी, कौन कौन से आए थे बताइए। देखिए सर जी, सबसे पहला बदलाव ये आया था कि ऋग्वेद का लेखन शुरू हो गया। कैसे? तो सिंधु नदी और इसकी उपनदियों के किनारे रहने वाले लोगों ने ऋग्वेद का लेखन शुरू कर दिया था। ठीक है, फिर दूसरा क्या हुआ भैया? तो दूसरा जो था वो कृषक बस्तियां अस्तित्व में आई। कहां पर? तो उत्तर भारत, दक्षिण का पठार, कर्नाटक, यानी कि और भी कई भारतीय उपमहाद्वीप में ऐसे क्षेत्र थे जहाँ पे वे लोग जो कृषि करते थे उन्होंने अपने आप को बस्तियों के, बस्तियों के तौर पे बस्तियां बसा के एक जगह पे स्थापित कर दिया। तो कृषक बस्तियां अस्तित्व में आने लगी। अब कृषक के अलावा फिर जो चरवाहा बस्तियां थी, यानी कि ऐसी बस्तियां जो बेसिकली कुछ टाइम पीरियड के लिए रहती थी फिर उजड़ जाती थी, तो ऐसी बस्तियों की प्रमाण मिलने लगी। ईसा पूर्व पहली शताब्दी के दौरान मध्य और दक्षिण भारत में शवों के अंतिम संस्कार, यानी कि आप सभी को पता है कि जब हड़प्पा सभ्यता थी तो उस समय शवों को दफनाया जाता था, लेकिन अब शवों को दफनाया भी जाता है, उनको जलाया भी जाता है और भी कई तरीके यहाँ पे अपनाए गए अंतिम संस्कार के बहुत से तरीके देखे। इसी संबंध में आप ये भी कह सकते हो कि इस समय बहुत सारे ग्रंथों की रचना हुई, अर्थशास्त्र, बौद्ध, जैन धर्म, कई सारे आरंभिक राज्य और जो नगर थे इनका उदय हुआ। ठीक है, बेसिकली छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल महत्वपूर्ण क्यों था उसके एक दो पॉइंट लिख देंगे। ठीक है ना, तो ये कुछ विशेषताएं थी। कौन कौन सी? ऋग्वेद का लेखन, कृषक बस्तियों का अस्तित्व में आना, चरवाहा बस्तियों का अस्तित्व में आना, अंतिम संस्कार के नए तरीके, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का काल, एक दो पॉइंट उसके, सिंपल सिंपल। ठीक है, देखा आपने, एकदम सिंपल तरीके से आपको मैंने ये क्वेश्चन का आंसर समझा दिया। ठीक है, कई बच्चों को लगता है अरे अरे ये तो बहुत बहुत कठिन आ गया, कैसे समझेंगे। अरे टेंशन रखो, हम समझाएंगे आपको। ठीक है, चलिए अब इसी क्वेश्चन को इंग्लिश में देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन इंग्लिश में ऐसे पूछा जाएगा आपके, write the features of Indus civilization. ठीक है, तो इंडस सिविलाइजेशन के क्या क्या फीचर्स हैं वो आप सभी इजीली यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं। ठीक है, देखो मैं आपको हिंदी में समझाता चलूंगा और इंग्लिश में आपको दिखाता चलूंगा कि आप इस तरीके से कर सकते हो। ओके।
अब यहाँ पे दूसरा जो हमारा क्वेश्चन पूछा गया था वो ये था कि how change took place in about one and one half thousand years after the decline of Harappan civilization. ठीक है, तो वो क्या था भाई देखते हैं। अ, देखेंगे यहाँ पे नीचे उसका आंसर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे। ठीक है, ये रहा आपका कंप्लीट आंसर, आप यहाँ पे इजीली इसको देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, ये रहा आपका कंप्लीट आंसर। तो अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 23, 3 मार्क्स का दूसरा क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सभी बच्चों को इसका आंसर थोड़ा सा तो पता होगा, लेकिन कंप्लीट आंसर कैसे लिखना है जिससे आपको पूरे के पूरे 3 मार्क्स मिले, वो कैसे लिखेंगे वो मैं आपको समझाता हूँ। ठीक है, देखिए बुद्ध के जीवन काल में और उनकी मृत्यु के बाद भी बौद्ध धर्म तेजी से फैला। तो बौद्ध धर्म के महात्मा बुद्ध के जीवन के पहले भी, जीवन के पश्चात भी बौद्ध धर्म तेजी से फैलने के क्या कारण थे? तो भाई इसके बहुत से कारण थे। मैंने कहा था कि मैं आपको ऐसे समझाऊंगा कि डिट्टो लिख दोगे ना पूरे 3 मार्क्स मिल जाएंगे। देखो पहला प्रथम मत ये था का ये था भाई सबसे बड़ा कारण कि लोग समकालीन धार्मिक प्रथाओं से असंतुष्ट थे। कैसे धार्मिक प्रथाएं भाई? क्योंकि उस समय ब्राह्मणी विचारधारा ज्यादा फैल रही थी, उत्तरी भारत में धार्मिक तूफान आ रहे थे और भी बहुत सारे कारण थे। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हुआ कि इस समय जितने भी लोग थे उस समय की जो धार्मिक प्रथाएं थी उनसे बहुत ज्यादा असंतुष्ट थे, क्योंकि उन्हें वहां पे सम्मान नहीं मिलता था। द्वितीय कारण यह था भाई कि बौद्ध धर्म में खुद से छोटे और जो कमजोर लोग थे इनकी तरफ मित्रता का और करुणा के भाव को महत्व दिया जाता, ठीक है, अब एक चीज देखो, मान लेते कि आपका धर्म ए है, ठीक है, और उसी धार्मिक समुदाय के लोग आपसे नफरत करते हो, आपको उसी धर्म को मानने के लिए बाधित करते हो या फिर और ज्यादा प्रताड़ित करते हैं धर्म के रहते हुए भी। वही एक दूसरा धर्म आपको कहता है कि आप हमारे धर्म में बस शामिल हो जाओ, वो कहता भी नहीं शामिल हो या ना हो, बस वो अपने विचार ऐसे बना रखे हैं कि कोई भी उसमें शामिल होता है तो वो सभी के लिए मित्र बन जाता है, वो सभी के लिए एक दया का पात्र बन जाता है, वो सभी के लिए एक अच्छा व्यक्ति बन जाता है, ठीक है, और उस धर्म में उसको माना जाता है। तो आप कौन सा धर्म अपनाएंगे? वही अपनाएंगे ना जहां पे आपको अच्छा लगेगा, जहां पे आप संतुष्ट रहेंगे, ठीक है। तृतीय ये था भाई कि बौद्ध शिक्षाओं में जन्म के आधार पर श्रेष्ठता नहीं बताई गई, जो कि ब्राह्मण ग्रंथ में बताई गई थी, बल्कि यहाँ पे श्रेष्ठ वही व्यक्ति होगा जिसका आचरण अच्छा रहेगा और अन्य जो उसके इंसानीय मूल्य हैं उनको महत्व दिया गया, ठीक है। और इस धर्म में चाहे महिलाएं हो चाहे पुरुष हो, दोनों के दोनों ही आकर्षित हो रहे थे, क्योंकि उन्हें यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा था, अच्छा सम्मान मिल रहा था बेसिकली, ठीक है। साथ ही चौथा पॉइंट है कि ब्राह्मणवादी विचारधाराओं ने जिन व्यक्ति को नीच, जिन बेसिकली आपने चार वर्ण देखे थे, वैश्य, क्षत्रिय, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो वैश्य और शूद्र ऐसे लोगों को चांडाल वगैरह इनको जब नीच समझा जाता था, इन्हें अपवित्र माना जाता था, बौद्ध धर्म में उन लोगों को भी सम्मान दिया गया, ठीक है। तो इस तरह से ये तेजी से फैला। सैकड़ों वर्षों के दौरान उनके संदेश पूरे उपमहाद्वीप में और उसके बाद मध्य एशिया होते हुए चाइना, कोरिया, जापान, श्रीलंका, समुद्र पार करके म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया, यानी कि केवल एक ही देश में नहीं रहा बल्कि बहुत सारे देशों में फैल गया। चीन, Korea, Japan, Sri Lanka, Myanmar, Thailand, Indonesia, बहुत सारे देशों में, ठीक है। यहाँ तो मैंने देश कम लिखे हैं लेकिन और भी देश हैं इसके बेसिकली, ठीक है। तो अब आप याद रखेंगे बेसिकली कैसे हुआ था। देखो एक बार आ, मैं आपको थोड़ा सा दोबारा समझा देता हूँ। बेसिकली ये इसलिए फैला क्योंकि उस समय लोग समकालीन धार्मिक प्रथाओं से असंतुष्ट थे। जैसे उस समय ब्राह्मणी विचारधाराओं के अनुसार जन्म को, जन्म के आधार पर श्रेष्ठता का भाव होता था, लोगों को नीच समझा जाता था, अपवित्र माना जाता था, महिला पुरुषों में भेदभाव किया जाता था, उनमें अंतर किया जाता था। लेकिन बौद्ध धर्म में चाहे छोटे हो कमजोर लोग हो, सभी को मित्रता और करुणा के भाव से देखा गया था, ठीक है। लोगों के अच्छे आचरण को श्रेष्ठ बताएगा, महिला हो पुरुष हो, सभी को यहाँ पे बेसिकली सम्मान मिला था, ठीक है। इसी वजह से ये बहुत सारे देशों में, बहुत सारी कंट्रीज में फैलने लगा, ठीक है। तो अब आप अच्छे से समझ गए होंगे भाई कि आखिर महात्मा बुद्ध के जीवन के पश्चात भी और, और जीवन के दौरान भी कैसे तेजी से फैला था ये धर्म, ठीक है। चलिए इसी क्वेश्चन को इंग्लिश में देखेंगे तो इंग्लिश में इस तरीके से आएगा बच्चों, what were the reason for the rapid spread of Buddhism during the Buddha's lifetime and even after his death. देखिए किस तरीके से ये फैला, ठीक है, मरने के पहले भी और मरने के बाद भी। ये सभी के सभी रीजन है। First reason is also come like a question, बाकी के पॉइंट इजीली आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। आई होप आपको कंप्लीटली ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर है हमारा 24, ठीक है। तो 24 में देखते हैं भाई हमसे क्या पूछा गया है। 24 में पूछा गया भाई कि बर्नियर के ग्रंथ की विशेषताएं लिखिए। आप सभी को तो पहले ये पता होना चाहिए कि बर्नियर का ग्रंथ, इसका नाम क्या है। बेसिकली बर्नियर के ग्रंथ का नाम है a travel, travels in the Mughal empire, या फिर कह सकते हो a travels in the Mughal empire, ठीक है। तो इसकी क्या क्या विशेषता है, तो पहले तो आपने ये समझ लिया ये विशेषता। तो दूसरी ये है कि बर्नियर ने जो भी प्रेक्षण किया आलोचनात्मक अंतर्दृष्टि तथा गहन चिंतन के लिए उल्लेखनीय। बेसिकली इसकी जो किताब है और बर्नियर का, बर्नियर का खुद का जो व्यक्तित्व है, उसकी जो पहचान है वो बेसिकली इसलिए कि वो हर एक चीज को गहन प्रेक्षण है कि बहुत सूक्ष्म तरीके से उसको समझता है, फिर उसकी आलोचना करता है और फिर चिंतन के लिए उल्लेखनीय इसको माना जाता है। उसके इस वृतांत में कई चर्चाओं में मुगल इतिहास को एक प्रकार के वैश्विक ढांचे को स्थापित करने का प्रयास किया। दैट मीन्स बर्नियर ने जो भी अपनी चर्चाएं की हैं इस बर्नियर ग्रंथ में भारतीय इतिहास के संबंध में, तो भारतीय इतिहास के बारे में मुगल साम्राज्य को, मुगल के इतिहास को बेसिकली एक वैश्विक ढांचे के रूप में समझाया, ठीक है।
फ्रांसवा बर्नियर निरंतर मुगल कालीन भारत की तुलना हमेशा अपने वर्तमान जहां से वो आया था फ्रांस यानी कि यूरोप से करता रहता था। उसने जो भी भिन्नताएं महसूस की उसने उसे एक क्रम के अनुसार क्रमबद्ध किया जिसमें उसने भारत को पश्चिमी दुनिया को निम्न कोटि के लिए प्रतीत होता हुआ दर्शाया। बेसिकली देखो क्या क्या विशेषताएं इसकी कि सबसे पहले इसके ग्रंथ का नाम है travels in the Mughal empire, ठीक है। अब ये किताब इसलिए फेमस है क्योंकि इसमें फ्रांसवा बर्नियर ने अपने गहन प्रेक्षण किया है, आलोचना की है, ठीक है, बहुत गहन चिंतन। इसमें मुगलों का जो इतिहास था उसको एक प्रकार का वैश्विक ढांचा दिया गया, वैश्विक स्तर पर दिखाया गया है, ठीक है। और ये भारत में जो भी देखता था उसकी अपने यूरोपीय देश से तुलना करता था, ठीक है। इसने भूस्वामित्व, ये एक अलग पॉइंट है, मैं यहाँ पे बता देता हूँ। इसने भूस्वामित्व के बारे में भी बताया था कि भारत में मध्य की स्थिति के लोग हैं ही नहीं, यानी कि या तो करोड़ों कमाने वाले हैं या तो जिनको रोजी रोटी के लिए भी नहीं मिलता पैसा वैसे लोग हैं, मध्य के लोग तो हैं ही, ऐसा ऐसा कुछ कुछ इसने कहा था। ये पॉइंट भी आप इसमें लिख सकते हो, ठीक है। तो बेसिकली देखो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, आंसर तो आप इजीली अपने आप भी लिख दोगे, ठीक। इसी क्वेश्चन को जब इंग्लिश में पूछा जाएगा तो इस तरीके से बच्चों, write the characteristics of Bernier's book. तो पहले तो देख सकते हैं कि क्या क्या इसके कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, A B C D and A, ये सभी के सभी आप इजीली यहाँ से रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। अब आ जाता है हमारा क्वेश्चन नंबर 25, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है बच्चों। ये क्वेश्चन वैसे आपका 8 मार्क्स में आना चाहिए था, ठीक है, लेकिन फिर भी आया है तो लिखना तो पड़ेगा, ठीक है। वैसे ये 8 मार्क्स में आना चाहिए था। विजयनगर साम्राज्य की व्यापारिक गतिविधियों को स्पष्ट करें, ठीक है। ये 8 मार्क्स में भी आ सकता है कि भाई विजयनगर साम्राज्य में जो व्यापारिक गतिविधियां होती थी ये कैसी थी वैसे, ठीक है। तो आंसर इस तरीके से लिखेंगे। सबसे पहला है घोड़ों का आयात। विजयनगर साम्राज्य के काल में युद्ध कला अश्व सेना पर आधारित है। दैट मीन्स विजयनगर साम्राज्य के समय की अगर हम बात करें तो उस समय जो युद्ध वगैरह होते थे, युद्ध कला जो होती थी वो पैदल सैनिक पर ज्यादा निर्भर नहीं होती थी, बल्कि अश्व सेना पर निर्भर होती थी। इसीलिए मध्य एशिया अरब से घोड़े आयात किए जाते थे, यानी कि घोड़ों का व्यापार स्वरूप उन्हें विजयनगर साम्राज्य में मंगवाया जाता था, खरीदा जाता था। बी है पुर्तगाली। 1498 में पुर्तगाली जो थे वो पश्चिमी तट पर आए और पश्चिमी तट पर ही इन्होंने व्यापारिक और सामरिक केंद्र बनाने शुरू कर दिया, यानी कि अपना व्यापार करना और सामरिक केंद्र किसके रूप में, जो बंदूकें हुआ करती थी, गन्स हुआ करती थी, इसके संबंध में। और जब ये इसको बेचने लगे, राजा को देने लगे, तो ये बहुत तेजी से मजबूत होते चले गए, यानी कि बहुत अमीर होते चले गए, ठीक है। विजयनगर साम्राज्य के अंदर खुद के उनके जो व्यापारी समूह हुआ करते थे उन्हें कुदिरई, चेट्टी या फिर घोड़ों का व्यापारी भी कहा जाता था, ठीक है। अब खुद विजयनगर साम्राज्य की जनता इतनी ज्यादा समृद्ध थी कि वो महंगी विदेशी वस्तुओं की मांग करते थे, ठीक है। इसीलिए घोड़े, बंदूक, अन्य जो चीजें थी उनको मंगाया जाता था, कई सारे रत्न आभूषण इनकी मांग होती थी। खुद विजयनगर साम्राज्य जब इसके लोग इतने समृद्ध हैं, ठीक है, तो महंगी वस्तु मंगा रहे, आभूषण रत्न मंगा रहे, तो ये खुद अपने जो मसाले होते थे, वस्त्र होते थे, रत्न होते थे, ये दूसरे देशों में निर्यात किया करता था, ठीक है। और निर्यात आयात ये जो पूरा का पूरा व्यापारिक प्रणाली थी, इससे जो भी राजस्व मिलता था ये विजयनगर साम्राज्य के राजाओं के लिए, विजयनगर साम्राज्य की शक्ति के लिए बहुत ज्यादा एक अहम योगदान निभाता था बेसिकली, ठीक है। तो आपको ये सभी के सभी पॉइंट आसान तरीके से समझ में आ गए होंगे, ठीक है बच्चों। एक बार दोबारा से समझा देता हूं आपको, ठीक है, कहीं फिर से कोई डाउट ना रह जाए बच्चों का। दोबारा से देखो, बेसिकली विजयनगर साम्राज्य के दौरान क्या होता था कि युद्ध कला अश्व सेना पर आधारित थी, तो इसीलिए मध्य एशिया और अरब वगैरह से यहाँ पे घोड़े मंगाए जाते थे। पुर्तगाली 1498 में आए तो इन्होंने विजयनगर साम्राज्य के लोगों को बंदूक दी, जिससे कि व्यापार इनका और बढ़ गया, ठीक है। इनके खुद के जो व्यापारी लोग थे विजयनगर साम्राज्य के, उन्हें कुदरई चेट्टी अथवा घोड़ों का व्यापारी कहते थे। यहाँ की जनता बहुत समृद्ध थी, इसलिए बहुत ही महंगी वस्तुएं जैसे कि रत्न आभूषण की मांग करती थी। विजयनगर खुद अपने मसाले, वस्त्र, रत्न इन सभी को अन्य देशों में भेजा करता था, बेचा करता था और बाकी सारी, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया कि विजयनगर साम्राज्य का वो जो व्यापारिक पूरा का पूरा समूह था, क्या, आ, कैसे उसका कार्य वगैरह, ठीक है। तो कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर 25। ऑलरेडी हमारे 40 मिनट हो चुके हैं, अभी हमारे तीन क्वेश्चन बचते हैं विद चॉइस के साथ, ठीक है। देखिए यहाँ पे है explain the commercial activities of the Vijayanagar empire. तो क्या क्या कमर्शियल एक्टिविटी, एक्टिविटीज हैं विजयनगर अंपायर की, वो आप इजीली यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। एक ही बार में आप देख लीजिए, ये सारी की सारी हैं, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ओके वेल, ये एक और पॉइंट आ गया। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आता है 26, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। पहाड़िया लोगों की जिंदगी का जंगल से घनिष्ठता से जुड़ाव था, वर्णन कीजिए। कि पहाड़िया लोग जो लोग हुआ करते थे, इनकी जिंदगी पूरी तरीके से जंगल पर निर्भर थी या फिर जंगल से जुड़ी हुई थी, ठीक है। आप ये कैसे कह सकते हो, कैसे कहेंगे भाई? सबसे पहले हम यही लिख देंगे कि पहाड़िया लोगों का जीवन पूर्ण रूप से जंगल पर निर्भर होता था। पहाड़िया लोग जंगल के छोटे से हिस्सों में झाड़ियों को काट लिया करते थे, फिर घास फूस को जलाकर उस जमीन को साफ कर लेते थे। और जब उस जमीन को जलाया जाता था, मतलब वहां पे घास फूस जो होती थी सूखी टाइप में, तो वो क्या करती थी, वो जो राख होती थी, राख पोटाश से जो उपजाऊ जो भूमि होती थी वो उपजाऊ हो जाती थी। जब भूमि उपजाऊ होगी तो सिंपल सी बात है, ये लोग उस जगह पे जहाँ पे पहले घास फूस वगैरह होती थी उसी को जला के साफ कर लिया, वहां पे रहने भी लगे। किसी दूसरे क्षेत्र को जाके जला के साफ कर लिया और वो जो राख थी उससे भूमि उपजाऊ हो गई। भूमि उपजाऊ हुई तो उन्होंने वहां पे फसलें उगानी शुरू कर दी, दाल, ज्वार, बाजरा, अन्य तरीके के अनाज उगाने लगे, ठीक है। और ये लोग इमली के पेड़ों के बीच में बनी झोपड़ियों में रहा करते थे और आम के पेड़ पे छांव में आराम किया करते थे। ये खाने के लिए महुआ के फूल एकत्र करते थे और ये पूरे ही प्रदेश को जहाँ पे रहते थे उसे अपनी निजी भूमि मानते थे, जबकि ये उनकी होती नहीं थी। और हमेशा से जब ये अपनी निजी भूमि मानते थे तो ये बाहरी लोगों यानी कि अंग्रेज या फिर अन्य किसी लोग का प्रतिरोध करते थे कि वो जंगल में कैसे आ सकते, ठीक है। इनके मुखिया समूह में एकता, मतलब इनके मुखिया जो थे इनके बेसिकली अपने अलग अलग मुखिया हुआ करते होंगे कबीले टाइप में। तो वो जो मुखिया थे वो ये कोशिश करते थे कि कभी भी इन लोगों के बीच में झगड़ा ना हो, ठीक है, और होता भी था छोटा मोटा झगड़ा तो वो आपस में निपटा लिया करते, ठीक है। क्योंकि आपने देखा होगा कि जब दो व्यक्ति लड़ रहे होते हैं ना तो बीच में आके बिल्ली दूध पी के चली जाती है, ठीक है, तो वही होता था यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये चीज थी बेसिकली। तो अब आप समझ गए कि किस तरीके से, तो कैसे लिखेंगे भाई, कैसे इनकी, अ, कैसे इनकी दिनचर्या होती थी, मतलब कैसे जंगल से जुड़े थे। तो भाई किसी जंगल के छोटे हिस्से, हिस्से की झाड़ियों को काटा, घास फूस को जला दिया, जमीन साफ कर ली, जमीन उपजाऊ हो गई तो खेती कर ली, बहुत तरीके की खेती कर ली, और फिर ये रहने लगे बहुत सारी जगहों पे। फॉर एग्जाम्पल ये जो लोग थे ये इमली के पेड़ों के बीच में अपनी झोपड़ियां बना के रहते थे, आम के पेड़ों पे आराम करते थे, खाने के लिए महुआ के फूल, अन्य जो फल फूल होते थे, ठीक है, आप इसे कंदमूल भी कह सकते हो, वो यहाँ पे आते थे, ठीक है। निजी भूमि मानते थे, किसी अन्य को आने नहीं देते थे। अगर कोई पहले झगड़ा होता नहीं था, अगर होता भी था तो मुखिया जो लोग हुआ करते थे इनके, वो आपस में ही निपटा लिया करते थे। बस सिंपल सा क्वेश्चन हो गया हमारे यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है बच्चों। अब इसी क्वेश्चन को आपसे इंग्लिश में इस तरीके से पूछा जाएगा कि the life of the Paharia people was closely related to the forest, please describe या फिर डिस्क्राइब इस तरीके, ठीक है। लिखेंगे आंसर में इस तरीके से, ये यहां से लेके यहां तक आपका कंप्लीट आंसर हो जाएगा। आप इसे चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब हमारा आखिरी क्वेश्चन है जिसमें दो चॉइसेस मिलेंगे। अभी मैंने आपको बोला था ना कि तीन क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन हो गया, अब दूसरा जो क्वेश्चन है उसमें आपको चॉइसेस मिलने वाली है। तो क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी सेवन, जिसमें आपका एक क्वेश्चन है चैप्टर नंबर थर्टीन से, एक क्वेश्चन है चैप्टर नंबर फोर्टीन से। देखो मैं आपको पहले बताता हूँ कि आपका जो अथवा में क्वेश्चन रहेगा वो उसी चैप्टर से रहेगा। जैसे मान लेते हैं ये गांधी जी वाला चैप्टर है, ठीक है, तो गांधी जी वाले चैप्टर से ही अथवा में क्वेश्चन आएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जब आपका पूरा पेपर का पैटर्न मैंने देखा तो कई क्वेश्चन से तो तीन बार क्वेश्चन आया नहीं, कई चैप्टर से स्रोत आ गया, तो इसीलिए मैंने क्या किया उसको स्किप कर दिया और यहाँ पे दूसरे चैप्टर का एक क्वेश्चन लिया। इससे क्या होगा कि आपको दो पेपर का वो जो फायदा होता है ना वो एक ही पेपर में मिल जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि हर एक पेपर आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक, तो याद रखें इस चीज, ठीक है ना बच्चों। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 को समझेंगे बहुत अच्छी तरीके से। ये गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन कब चलाया गया था और इसके क्या परिणाम निकले, यानी कि जब असहयोग आंदोलन समाप्त हुआ तो इसके क्या परिणाम निकले, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप एक भूमिका लिखेंगे या फिर ये कह सकते हैं कि असहयोग आंदोलन कब शुरू किया। तो 1920 में कांग्रेस ने महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में एक ऐसे आंदोलन को शुरू किया जिसके कई परिणाम निकले, इसे असहयोग आंदोलन कहा गया। तो असहयोग आंदोलन जब सफल हुआ तो इसके कई बेसिकली परिणाम निकले। सबसे पहला परिणाम बच्चों ये था कि गांधी जी का एक जननेता के रूप में उदय। मतलब क्या था भाई, तो गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन से पहले और भी कई सारे बड़े आंदोलन चलाए गए थे, लेकिन वे सभी के सभी राष्ट्रवादी नहीं थे, ठीक है। लेकिन ये जो असहयोग आंदोलन था ये एक बहुत बड़ा राष्ट्रव्यापी आंदोलन था, जिसकी सफलता ने गांधी जी को एक राष्ट्रवादी नेता के रूप में प्रसिद्ध कर दिया। जो लोग भी नहीं जानते थे गांधी जी के बारे में, वो भी 1920 के बाद में गांधी जी को अच्छे से जानने लगे। ठीक, अब इसके बाद में होता है स्वराज पार्टी का गठन। ठीक एक दो साल के अंदर ही 1922 में वो कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास एक गर्मा गर्म पंथी के रूप में उभरे। इन्होंने अपनी एक अलग पार्टी बना ली कांग्रेस से और उसको बोला स्वराज पार्टी। ठीक है, यही स्वराज पार्टी जाके 1977-84 के चुनाव में अपनी एक अहम भूमिका निभाई। थर्ड है कि कांग्रेस का सामाजिक आधार व्यापक होना। देखो महात्मा गांधी जी कांग्रेस के संबंध में थे, ठीक है, मतलब पार्टी के तो नहीं, लेकिन हाँ उनके नेतृत्व में कांग्रेस ने ये चलाया था। ठीक है, तो इस आंदोलन की सफलता के कारण कांग्रेस और भी ज्यादा पहले से मौजूद हो गई, मतलब कि मजबूत हो गई, जिसकी कई शाखाएं गांव-गांव में, पहले होता था कि शहरों के बीच-बीच में ही होती थी, लेकिन अब जो था इसकी सफलता के बाद में कांग्रेस ने अपनी बहुत सी शाखाएं खोलनी शुरू कर दी और अपने जनाधार को, अपने और समर्थनों को और जोड़ना शुरू कर दिया। इसमें बहुत सारे उद्योगपति, शिक्षित वर्ग ये भी शामिल होने लगे, जिसकी वजह से कांग्रेस का सामाजिक जनाधार यानी कि सामाजिक लेवल पे कांग्रेस भी और ज्यादा मजबूत होती चली। ठीक है, तो अब आप समझ जाएंगे भाई कि गांधी जी ने जो असहयोग आंदोलन चलाया इसके क्या परिणाम। तो सबसे पहला परिणाम क्या था बच्चों, एक जननेता के रूप में उदय, क्योंकि ये जो आंदोलन था वो एक राष्ट्रव्यापी आंदोलन था और जब ये सफल हुआ तो राष्ट्र का एक छोटे से छोटा बच्चा भी इन्हें जानने लगा। ठीक है, स्वराज पार्टी का गठन होता है तो इस अधिवेशन के बाद में 1922 में जो कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन होता है तो इसमें एक दो व्यक्ति, एक मोतीलाल नेहरू और एक चितरंजन, चितरंजन दास, ये गर्मा गर्म पंथी निकलते हैं। इन्होंने क्या किया भाई, हम अपनी अलग पार्टी बनाएंगे, तो इन्होंने अपनी अलग पार्टी बना ली स्वराज। कांग्रेस का जनाधार बढ़ गया क्योंकि जब ये आंदोलन सफल हुआ तो ये इस आंदोलन की सफलता के बाद में लोगों को कांग्रेस के बारे में, महात्मा गांधी जी के बारे में बहुत अच्छे से ये समझ में आ गया कि यही लोग जो है वो हमें अंग्रेजों से आजादी दिलाएंगे। इसीलिए समाज गांव-गांव लेवल पे, छोटे-छोटे लेवल पे कांग्रेस ने संस्थाएं खोली, लोगों को अपने में जोड़ना शुरू किया। तो समाज के लेवल पे, गांव के लेवल पे, शहर के लेवल पे पहले अच्छा था, अब गांव समाज के लेवल पे भी इन्होंने अपना जन आधार, अपना समर्थन और ज्यादा बढ़ा लिया। ठीक है, ये कंप्लीट आपको समझ में आ गया। तो इस तरीके से पहला क्वेश्चन तो हमारा कंप्लीट हो गया कि भाई गांधी जी के द्वारा ये जो असहयोग आंदोलन चलाया गया इसके क्या परिणाम। अथवा देखेंगे, अथवा मैं चैप्टर फोर, अ, फिफ्टीन से बेसिकली मैंने अभी 14 बताया था, ठीक है, पहले ये 15 से मैं भूल जाता हूँ कि आपका विभाजन वाला चैप्टर 2022-23 के लिए कटा हुआ। तो संविधान सभा में आरक्षण के पक्ष में एनजी रंगा तथा अंबेडकर के बयान को लिखे। देखिए आरक्षण के पक्ष की बात की जा रही है तो आपसे हो सकता है कि एक का पूछ ले, यानी एनजी रंगा का पूछ ले या फिर अंबेडकर का, हो सकता है दोनों का पूछ ले। वैसे हैं तो चार व्यक्ति, लेकिन नाम के अनुसार आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे मैंने दो नाम लिए हैं, एनजी रंगा और अंबेडकर।
तो देखेंगे भाई एक ही बार में पूरा का पूरा आंसर आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। आई थिंक इसमें आ रहा है, हाँ एक लाइन कट गई, चलिए कोई नहीं। देखिए संविधान सभा में आरक्षण के पक्ष में तर्क, तो सबसे पहले है एनजी रंगा। एनजी रंगा यह एक समाजवादी युवा किसान नेता थे। उन्होंने अल्पसंख्यक की परिभाषा इस तरीके से की कि वे लोग जो आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग हैं उन्हें आरक्षण दिया जाए। उन्होंने संविधान द्वारा दिए गए नागरिकों के अधिकारों का तो स्वागत किया, लेकिन उन्होंने कहा कि इन अधिकारों का मतलब तब तक नहीं है, कोई अस्तित्व नहीं है, कोई क्रियान्वयन नहीं हो सकता जब तक कि उनके प्रतिनिधि हमें इनके ट्रस्टी आ, मतलब उनके प्रतिनिधि नहीं, इसलिए हम इनके ट्रस्टी नहीं है। हमें इनका मतलब, हमें इनका तब तक साथ देना चाहिए जब तक ये समाज के अन्य वर्गों तक सामने ना आए। अरे देखो, और दोबारा समझा देता हूँ, और मुझे लगता है कि कंफ्यूजन हो गई होगी। देखो बेसिकली एनजी रंगा एक समाजवादी युवा किसान नेता थे। इन्होंने अल्पसंख्यक की परिभाषा ऐसे की, अल्पसंख्यक की परिभाषा आर्थिक रूप से जो पिछड़े लोग हैं, पिछड़े वर्ग के लिए आरक्षण की मांग। इन्होंने कहा कि संविधान के द्वारा जो भी नागरिकों को अधिकार दिए गए मैं उनका स्वागत करता हूं, लेकिन जब तक इनका क्रियान्वयन नहीं होता, जो लोगों को अधिकार दिए गए हैं जब तक इनका सही से क्रियान्वयन नहीं होता है तब तक इनका कोई अस्तित्व नहीं है। हम उनके प्रतिनिधि नहीं, ट्रस्टी हैं। अर्थात बेसिकली ट्रस्टी का मतलब क्या होता है, जिसका अपवाद स्वरूप हो, ठीक है, और प्रतिनिधि बेसिकली ऑफिशियली लेवल पे हो, ठीक है। तो ये जितने भी अधिकार आपने संविधान में दे रखे हैं आरक्षण के संबंध में, अन्य जो भी हैं, तो उन्हें आपको इंप्लीमेंट करना होगा, तभी तो हमें आरक्षण मिलेगा। इस आ, इनका तब तक साथ देना चाहिए, जितने भी ये लोग समाज में पिछड़े हुए हैं हमें इनका तब तक साथ देना चाहिए जब तक ये समाज के अन्य वर्गों तक बराबर ना आ जाए या फिर सामने ना आ जाए, ठीक है। फिर अंबेडकर जी क्या कहते हैं, तो अंबेडकर जी कहते हैं भाई कि भारत के विभाजन के बाद ये जो पृथक निर्वाचिका की मांग है इसे छोड़ दिया, और इन्होंने कहा कि देखो अस्पृश्य का उन्मूलन किया जाए और हिंदू मंदिरों में भी सभी जातियों के लिए दरवाजे खोल दिए जाएं। समाज में फैली सामाजिक भेदभाव को लोगों की सहभागिता बढ़ाकर ही खत्म किया जाए। यानी कि ये अंबेडकर जी क्या कहते हैं कि पहले तो ये पृथक निर्वाचिका के पक्ष थे, ठीक है, लेकिन उन्होंने कहा कि अब मैं पृथक निर्वाचिका को छोड़ देता हूं, लेकिन ये जो छुआछूत फैली हुई है इसे खत्म करो। साथ ही जितने भी हिंदू मंदिर वगैरह है उन्हें, उनमें भी दलित छोटी मोटी जाति के जितने भी लोग हैं उन्हें भी जाने को कहो, कोई जाति छोटी बड़ी नहीं होती है, ठीक है। और ये जो समाज में भेदभाव फैला हुआ है इसे मिटाओ। ये कहानी थी बेसिकली इनके बारे में, ठीक है। तो ये एनजी रंगा का बयान हो गया और ये अंबेडकर जी का बयान, ठीक है बच्चों। तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर 27 कंप्लीटली आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा एकदम अच्छे तरीके से। अब इसी में आपका सेकंड क्वेश्चन है, मतलब इंग्लिश में, एक सेकंड एक सेकंड, हाँ बेसिकली अब इंग्लिश में है आपका क्वेश्चन है ना। When was the non cooperation movement launched by the Gandhi ji and what was its results? Basically आप देख सकते हैं कि कब लॉन्च हुआ था, यानी कि कब स्टार्ट किया था 1920 में, क्या क्या इसके परिणाम निकले थे, तो rise of Gandhi as a mass leader and उसके बाद फॉर्मेशन ऑफ स्वराज पार्टी जो कि यहाँ पे दिया हुआ है, and social base of Congress widening, basically यानी कि बहुत ज्यादा मजबूत होना, ये चीज थी। ओके, अब इसी में आपका सेकंड जो क्वेश्चन दिया गया है उसमें पूछा गया है हमसे N G Ranga in favour of reservation in the constituent assembly and write the statements of Ambedkar, यानी कि दोनों का बताना है, ठीक है ना। तो लिखेंगे एनजी रंगा का क्या कॉन्सेप्ट था, बेसिकली आर्गुमेंट्स था फेवर में रिजर्वेशन के संबंध में, ये फेवर था उनका, एंड जो अंबेडकर जी थे उनका क्या फेवर था यहाँ पे आप वो भी देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया है हमारा यहाँ पे पूरा का पूरा पेपर अच्छी तरह से कंप्लीट। कॉन्ग्रेचुलेशन, हमने अपने पेपर का पार्ट वन कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, अब जो है बच्चों वो हमारा शुरू होगा section number C plus D plus E, इसको हम करेंगे कल की वीडियो में। ठीक है, इसे हम कल करेंगे, कल नहीं बेसिकली ये जहां तक कोशिश होगी इसे मैं आज शाम को ही डाल दूंगा। ठीक है, सात से आठ बजे के बीच में तभी डाल दूंगा, नहीं तो कल तो आ ही जाएगा। ठीक है, तो जितने बच्चे इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके हैं वो सभी बच्चे मुझे जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताएं कि पार्ट टू आपको कब चाहिए, शाम तक चाहिए या फिर कल चाहिए। ठीक है, जल्दी से जल्दी कमेंट कीजिए, जितने ज्यादा पार्ट टू के लिए जितने ज्यादा कमेंट होंगे उतनी ही जल्दी मैं आपके लिए पार्ट टू अपलोड कर दूंगा, और जितनी ज्यादा वीडियो पे लाइक होंगी तो उससे भी मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ भाई बच्चों ने मतलब अपना सपोर्ट दिया है, अब तो और जल्दी से डालो। ठीक है ना, तो जितना हो सके उतना इस वीडियो को लाइक करें। ठीक है, एक सेकंड, हाँ, जितना हो सके बच्चों उतना इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा जरूर शेयर कर दें, ताकि वो भी इस वीडियो को देख के अपने history के पेपर की प्री बोर्ड एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर पाए। ठीक है, और कमेंट बॉक्स में सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक मुझे जरूर दीजिएगा कि यस सर आपने जो भी समझाया वो अच्छे समझ में आया है या नहीं। कोई डाउट कोई क्वेश्चन हो तो आप हमसे Instagram पे पूछ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी पढ़ते रहें और अपना अच्छे से ख्याल रखिएगा। ठीक है, धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।